आज मैं आपके लिए कच्चे चावलों की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर के आई हूँ। यकीन मानिए, आज से पहले आपने कभी भी ये रेसिपी बना करके नहीं खाई होगी। बहुत ही टेस्टी लगती है, महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। एक कढ़ाई में हमने रिफाइंड तेल गरम होने के लिए रख दिया है। या तो आप यहाँ पर रिफाइंड तेल लें या फिर आप देसी घी का इस्तेमाल करें और कोई भी स्मेल वाली तेल का इस्तेमाल ना करें। अब यहाँ पर हमने लिए हैं चावल, कच्चे चावल, बिल्कुल नॉर्मल चावल हैं जो कि हम लोग रोज़ाना में खाने में इस्तेमाल करते हैं, बस वही चावल है। तो किसी भी क्वालिटी का आप चावल ले सकते हैं। तो एक बार में हम सिर्फ एक कप चावल का ही इस्तेमाल करेंगे। तो टोटल हम दो कप चावल लेंगे। इन चावल को एक बार सूखे कपड़े से आप पोंछ लीजिएगा ताकि जो डस्ट वगैरह है वो निकल जाए। तो तेल को अब हम खूब अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल बहुत अच्छे से गर्म होना ज़रूरी है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इन चावलों को हम गर्म तेल में डालेंगे। और जब आप पूरे चावल डाल लें तो फ्लेम को आप कर लीजिए मीडियम। मीडियम फ्लेम पर चावलों को हम सुनहरा होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। अगर आप तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे ना तो चावल जो है कलर तो इनका चेंज हो जाएगा लेकिन जल जाते हैं, इनका टेस्ट बिगड़ जाता है। तो मीडियम फ्लेम पर इनको तलेंगे, इससे चावल बहुत ही क्रिस्पी रहता है और इनमें बहुत बढ़िया सौंधापन रहता है। आपने कभी ट्राई कर किया है इस तरह से चावल को फ्राई करके? नहीं किया तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसको हम इसी तरह से लगातार चलाते हुए सुनहरा होने तक बढ़िया तल लेते हैं। तो लगभग तीन मिनट का समय लगा और आप देख सकते हैं चावलों का कलर बहुत ही बढ़िया सुनहरा हो चुका है। अब हम इन चावलों को प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने नीचे टिश्यू पेपर बिछा लिया है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा निकल जाए। अब हम इसी तरह से थोड़े से चावल और फ्राई करेंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चावल को अच्छे से सुनहरा तल लिया है। तो इनको भी हम इसी तरह से तल लेंगे। तो लीजिए हमारे बहुत ही सुनहरे क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी चावल बनकर के रेडी हो गए हैं। बहुत ही अच्छे बने हैं। तो चलिए इनको हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है, इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी। अब यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे किशमिश, थोड़े से बादाम जिनको दो टुकड़ों में काट लिया है, एक मुट्ठी मखाने, छः सात काजू, काजुओं को भी दो टुकड़ों में काटा है, थोड़ी सी गरी यानी कि नारियल। जो भी ड्राई फ्रूट्स हो डाल सकते हैं, जो नहीं है मत डालिए। अब हम ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। साथ में ही हमने जितनी क्वांटिटी में चीनी ली थी उतनी ही क्वांटिटी में हम पानी डालेंगे, यानी कि एक कप चीनी के हिसाब से एक कप ही हम इसमें पानी डालेंगे और बस इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और चीनी को डिज़ोल्व होने देंगे।
यहाँ पर हम चीनी की चाशनी बना रहे हैं। हमने ड्राई फ्रूट्स चाशनी में बनाते समय इसलिए डाले हैं ताकि चाशनी इनके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है, जिससे इनका टेस्ट बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब हम चाशनी को गाढ़ा होने तक अच्छे से पकने देते हैं। फ्लेम को आप मीडियम रखें। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल देते हैं फ्लेवर के लिए। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा। तो लगभग दो मिनट बाद जो चाशनी है थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, ये देखिए इसमें चिपचिपापन सा नज़र आ रहा होगा। तो बस हमें तार अभी बिल्कुल भी नहीं बनाना है। और अब हमने जो फ्राई करके चावल रखे हुए थे इनको हम डाल देंगे। अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे क्योंकि इन चावलों को हमें चाशनी के साथ कम से कम दो तीन मिनट तक पकाना है, क्योंकि चाशनी इनके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और ये हल्के से नरम पड़ जाए, पूरी तरह से नहीं, बिल्कुल हल्के से नरम। बकाया ये क्रिस्पी रहते हैं। तो अब हम इनको इसी तरह से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि अभी आपको थोड़ी सी चाशनी ज़्यादा सी समझ में आ रही होगी। चाशनी एकदम गाढ़ी हो जाएगी और बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी, इसमें बहुत अच्छे से कोट हो जाएगी। तो चलिए लगभग हम इसको दो तीन मिनट तक इसी तरह से मिक्स करेंगे। दो तीन मिनट बाद जो चाशनी है पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो चुकी है, बिल्कुल भी आपको नज़र नहीं आ रही होगी और चावल भी काफ़ी अच्छे से चाशनी में कोट हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमने इस तरह से केक वाला टिन ले लिया है। आपके पास कोई ट्रे हो या कोई थाली या फिर प्लेट कुछ भी आप ले लीजिए, उसमें हम थोड़ा सा घी डाल करके अच्छे से ग्रीसिंग कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर लिए हैं सफ़ेद तिल, इनको हम थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे और थोड़ा सा मैंने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, इसको भी हम स्प्रिंकल कर देते हैं। वैसे ये कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये नीचे अच्छे से चिपक जाएंगे। हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं इससे देखने में और भी ज़्यादा बढ़िया और खाने में टेस्टी लगेगी। अब हम इन मीठे और कुरकुरे चावलों को बर्तन में डालेंगे और स्पैचुला की मदद से इवनली अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो हमने इनको अच्छे से दबाते हुए बर्तन में सेट कर लिया है, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, इसको हम आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे या पंद्रह मिनट के लिए आप फ्रिज में रख दीजिए, बहुत जल्दी ये सेट हो जाते हैं। तो चलिए हम इनको आधा घंटे के लिए ऐसे ही रखे रहने देते हैं। आधा घंटे बाद देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से सेट हो चुके हैं। अब हम इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इनको हम डीमोल्ड करेंगे। तो डीमोल्ड करने के लिए हल्का सा आप इसको टैप करिए। तो आप देख सकते हैं हमने जैसे ही हल्का सा टैप किया ये पूरी मिठाई हमारी बाहर आ गई है। तो ये कच्चे चावलों की कुरकुरी सी मिठाई है, इसे आप कुरकुरी बर्फ़ी भी कह सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। आपने लाई की इस तरह से कुरकुरे लड्डू या बर्फ़ी खाई होगी, इस बार आप कच्चे चावलों की ये बर्फ़ी बना करके देखिए, यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया लगती है। तो इसको हम अपने मन मुताबिक शेप में कट कर लेंगे।
तो हमने इसको कुरकुरे बर्फ़ी के शेप में कट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ये देखने में लग रही है और बहुत ही खाने में मज़ेदार है। आपने इस तरह से कभी ट्राई करके नहीं देखा होगा कच्चे चावलों की ये कुरकुरी बर्फ़ी, तो ज़रूर ट्राई करें। इसे आप किसी भी एयर टाइट बर्तन में रख करके पूरे दो महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक से ज़रूर करें।